Hello everyone, Nidhikitchen and home में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी पोई के भाजी की भजिया, जिन्हें बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पोई की भाजी ली है। ये पोई की भाजी की पत्ती कहलाती हैं, इनकी भजिया बनती हैं। इसके जो भी सख्त जड़ हैं उन्हें हमें निकाल देना है और छोटा-छोटा इन्हें चॉप कर लेना है। आप इनकी बहुत सारी रेसिपीज़ बना सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होती हैं और बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो इन्हें हम छोटा-छोटा चॉप कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम के लगभग लिए हैं। तो सभी को हम इसी तरह से चॉप कर लेंगे और इन्हें बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। भाजी को हमने बहुत ही अच्छी तरह से वॉश कर लिया है, ये देखिए। अब एक बाउल में हमने इन्हें ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसके साथ में हम डाल देंगे इसमें चॉप की हुई धनिया। चॉप की हमने यहाँ पर मिर्च ले ली है टेस्ट के अकॉर्डिंग। प्याज ले लिया यहाँ पर हमने एक फाइन चॉप किया हुआ। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अगर आपको यहाँ पर अपनी मनपसंद और भी वेजेस डालनी है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो प्याज डालने से ही इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर टी स्पून हल्दी powder, one four teaspoon red chilli powder. आप अपने टेस्ट के हिसाब से मसाले इसमें ऐड कर सकते हैं। सभी को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसे बाइंड करने के लिए हम यहाँ पर एक कप बेसन ले रहे हैं, जिसे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। हम इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि भाजी में अपने आप ही एक मॉइस्चर होता है। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें हम ऐड करते जाएंगे। तो ये देखिए, हमने पूरा एक कप बेसन इस्तेमाल कर लिया है। अब ये बहुत ही अच्छी तरह से बॉल्स के जैसे बनना स्टार्ट हो गया है। तो ये देखिए, इस तरह से इसकी बॉल्स बन रही हैं। तो तेल को हमने यहाँ पर गर्म कर दिया है मीडियम फ्लेम पर। आप छोटे बड़े जैसे चाहें वैसे बॉल्स आप इनके बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, झटपट से बन जाते हैं। तो इन्हें बहुत ही अच्छी तरह से गोल्डन क्रिस्प होने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इन्हें गोल्डन एंड क्रिस्प होने तक हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें जिससे कि अंदर तक बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो जाएं। तो इतने ही हमने इसमें डाले हैं। अब इन्हें फ्राई होने देते हैं। तो दो मिनट हो गए इन्हें फ्राई होते हुए। ये देखिए, बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आना स्टार्ट हो गया है इसमें। सभी तरफ से बहुत ही अच्छी तरह से क्रिस्प होने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। आप इन्हें किसी भी सॉस या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। थोड़ा सा और गोल्डन क्रिस्प कर लेते हैं हम इन्हें। तो ये देखिए, पाँच मिनट के अंदर ही बहुत ही अच्छी तरह से क्रिस्प एंड गोल्डन कलर की ये हो गई हैं। बहुत ही अच्छी तरह से हमारी भजिया तैयार हो गई हैं। इन्हें निकाल लेते हैं अब हम बाहर और गर्मा-गर्म सर्व करते हैं। तो लीजिए, बनकर तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी पोहे के भाजी की भजिया। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.